प्रिय दर्शकों नमस्कार। आज आप सभी के समक्ष एक युवती की जन्म कुंडली अध्ययन करने के लिए मैं उपस्थित हुआ हूं। जन्म की डिटेल्स आप देख ही पा रहे हैं। 22 अप्रैल सन 2000 सुबह पाँच बजकर के पच्चीस मिनट, बीदर, ये कर्नाटका में है। इसके अनुसार इनकी जो जन्म कुंडली बनती है मैं उसका भी अध्ययन करूंगा। साथ में यहाँ पर इन चार ग्रहों की युति और कुंडली में बन रहे योग जीवन में कितना धन देंगे और क्या इनको सरकारी नौकरी लग पाएंगी, इसी से जुड़े कुछ इनके प्रश्न हैं। आइए एक एक करके मैं पहले ग्रहों की स्थिति से आपको अवगत कराता हूं और फिर जो इनके प्रश्न हैं उनके उत्तर भी मैं साथ में देता चला जाऊंगा। सबसे पहले देखिए कि जो जन्म कुंडली इनकी बनी है ये बनी है मीन लग्न और वृश्चिक राशि की। मीन लग्न जल तत्वीय लग्न है और वृश्चिक राशि भी जल तत्वीय राशि है, यानी लग्न और राशि का जो तत्व है वो समान हो गया है। ऐसी स्थिति में प्रायः क्या देखने को मिलता है कि जीवन में जो कार्य किया जाए उसमें सफलता जल्दी मिल जाती है, क्योंकि लग्न और राशि दोनों के तत्व एक होने से वो जीवन में एक ही दिशा में आगे बढ़ने के लिए प्रेरित करते हैं। जल तत्वीय लग्न होने से मन में अधिक कल्पनाएं करना, अधिक बातें सोचना, व्यर्थ की चिंता भी कई बार करना, ये स्वभाव बढ़ जाता है, क्योंकि यहाँ पर जल का प्रभाव, जो प्रभाव है वो बहना है और जब राशि और लग्न दोनों पर जल तत्वीय का प्रभाव आ जाए तो ऐसा व्यक्ति अधिक कल्पनाएं करता है, अधिक सोचता है और कहीं ना कहीं कल्पनाओं में अधिक जीवन जीता है। मीन लग्न ये काल पुरुष की कुंडली में बारहवें भाव में आती है, तो इसलिए मीन लग्न या मीन राशि का व्यक्ति खर्चीले स्वभाव का होता है, अधिक कल्पनाओं से युक्त होता है, बड़े बड़े सपने देखता है, वो ख्याली पुलाव की तरह भी होते हैं और कई बार उनके लिए मेहनत भी करता है। तो ये दोनों ही बातें इनके स्वभाव में भी रहेंगी, क्योंकि यहाँ पर मीन लग्न बना है तो इनके स्वभाव में ज्ञान भी होगा, आध्यात्म भी होगा, लेकिन उसके साथ में ये व्यर्थ की चिंता भी करना, अधिक बातें भी सोचना, कल्पनाओं में जीना, जो नहीं हुआ है, जो नहीं होने वाला है उसकी बातें सोचना, इनके स्वभाव में अवश्य से देखा जा सकता है। इसके साथ ही इनके चंद्रमा की बात करें तो ये वृश्चिक राशि में है, अपनी नीच राशि में बैठे हुए हैं, लेकिन मंगल की दृष्टि इन पर आ रही है। तो ऐसी स्थिति में चंद्रमा को शुभ कहा जाएगा। लेकिन एक परेशानी की बात यह जरूर है कि ये जो चंद्रमा है ये जिस अंश पर बैठे हैं उसके कारण ये वर्गोत्तमी हो गए हैं। नवमांश में वर्गोत्तमी होते हैं तो अच्छा प्रभाव मिलता है, लेकिन परेशानी की बात यह है कि ये नवमांश में शनि के साथ है, जिसके कारण ये मानसिक चिंता को अधिक बढ़ाएंगे, टेंशन बढ़ाने का काम करेंगे और ये चंद्रमा जो है ये शनि के ही नक्षत्र, अनुराधा नक्षत्र में बैठे हुए हैं, जिसके कारण कहीं ना कहीं मानसिक तनाव, चिंता बढ़ जाती है। घर परिवार में भी जो अन्य लोगों का सहयोग मिलना चाहिए उसमें गिरावट आ जाती है। लेकिन अच्छी बात ये जरूर होती है कि इनको जैसे क्रोध भी आएगा तो वो क्षणिक रहेगा और साथ में जो भी ये कार्य करेंगे उसमें ये देखने को मिलता है, जब चंद्रमा यहाँ पर केमद्रुम दोष से पीड़ित आपको दिख रहा है, साथ में चंद्रमा नीच राशि में दिख रहा है, नवमांश में शनि के साथ दिख रहा है, ये सब स्थिति चंद्रमा को विशेष कमजोर करती है। अब ऐसी स्थिति में मन में चिंता, तनाव, टेंशन, व्यर्थ की बातें आए, ये तो देखा जा सकता है। साथ में ये चंद्रमा ये भी कार्य करेगा कि इनके व्यर्थ के जो चिंता है ये इनके स्वभाव को ऐसा बना देगा कि ये स्वयं तो चिंता करे ही, लेकिन अन्य आसपास जो है उनको भी किसी न किसी प्रकार से चिंता देने का प्रयास करे। मतलब इनकी तरफ से कोशिश नहीं होगी, लेकिन इनका स्वभाव इस तरह का होगा कि जल्दी घबराने का, कि अन्य भी उससे डर जाए। तो इससे इनको बचाव करना चाहिए, क्योंकि चंद्रमा कमजोर होने पर कुंडली के बल को कमजोर कर देता है। अब देखिए, ये चंद्रमा पंचम भाव का स्वामी होकर के कमजोर है, इसके कारण भी अशुभ प्रभाव पड़ेगा। लेकिन सबसे पहले हम इनके लग्न की बात करते हैं। सर्वप्रथम देखिए, मीन लग्न बना है और इसके स्वामी गुरु द्वितीय भाव में बैठे हुए हैं। ये निश्चित ही जीवन में धन कमाने के लिए, धन अर्जित करने के लिए और जीवन में सुख देने के लिए बहुत अच्छी अवस्था में गुरु बैठे हुए हैं। द्वितीय भाव में बैठे गुरु व्यक्ति को जीवन में धन संपदा तो देते ही है, साथ में ऐसे व्यक्ति को अच्छा ज्ञान भी देते हैं। ऐसा व्यक्ति जहां पर भी जाएगा अपनी बातों से अन्य को प्रभावित कर लेगा। इसके साथ में आप देखिए कि यहाँ पर इनका मीन लग्न है और लग्न में ही बुध और शुक्र की युति लक्ष्मी नारायण योग बना रही है। इस योग का प्रभाव ये बोल सकते हैं कि व्यक्ति को अच्छी मात्रा में धन मिलेगा। ये बोल सकते हैं कि ये एक स्त्री की कुंडली है, इसलिए ये लक्ष्मी स्वरूपा कहा जा सकता है, क्योंकि कुंडली में लग्न में ही बुध शुक्र की युति न ये मतलब ये बोल सकते हैं कि व्यक्ति को गुणवान, रूपवान और सभी प्रकार से सुखों को देने वाला बना देता है। शुक्र यहाँ पर उच्च राशि में बैठ करके मालव्य योग निर्माण कर रहे हैं। आप ये जानते हैं इस कुंडली में सर्वाधिक अकारक ग्रह शुक्र बनते हैं, लेकिन शुक्र जैसे शुभ ग्रह का लग्न में बैठना इनको जीवन में सभी प्रकार के सुख सुविधा प्रदान भी करेगा और ये भी अपने जीवन में जितनी भी लग्जरियस चीजें हैं उनके ऊपर अधिक खर्च भी करेंगे। खर्चीला स्वभाव जरूर होगा और अपने मन की करने का स्वभाव भी होगा, लेकिन अच्छी बात यह रहेगी कि शुक्र और बुध का यहाँ पर बैठना ये परिस्थिति को मैनेज करने वाला बनाएगा, सभी प्रकार के सुखों को देने वाला बनाएगा और इनके अपने भाग्य से ये जीवन में अच्छी मात्रा में धन अर्जित कर भी पाएंगे। इसके साथ में यहाँ पर बुध भी बैठा हुआ है। बुध निश्चित ही दो केंद्र का स्वामी है और लग्न में बैठा है, जिसके कारण केंद्राधिपति दोष से ये ग्रसित हो जाएगा। यहाँ पर बुध आप जानते हैं कि नीच राशि में होता है, लेकिन अच्छी बात यह है कि यहाँ पर शुक्र के साथ होने से नीच भंग राजयोग भी बन जाता है। इसका प्रभाव ये रहेगा कि जीवन में सभी प्रकार के सुख ये बुध देने का काम करेगा। लेकिन लग्न में बुध है तो एक बात देखने को मिलती है कि स्वभाव एक चीज पर स्थिर नहीं रहता है। यहाँ पर चंद्रमा भी कमजोर आपको दिख रहे हैं, ये भी यही काम करते हैं। कोई भी काम चालू करेंगे तो उसको दो दिन करके फिर छोड़ देना या फिर कुछ समय तक प्रयास करना लेकिन फिर छोड़ देना, इस तरह की प्रवृत्ति बढ़ जाती है, जिससे इनको बचाव करके एक कार्य में संलग्न होना चाहिए जिससे सफलता जल्दी मिल पाएंगी। लेकिन ओवरऑल कहा जाए तो बुध और शुक्र का लग्न में बैठना सभी प्रकार के, वो भौतिक सुख हो या पारिवारिक सुख हो, सभी प्रकार के सुखों को देने का काम करेगा। मानसिक शांति और जीवन में सुख सुविधा सब प्रकार से इनको ऐशो आराम के जीवन इनको आराम से मिल जाएगा। यहाँ पर बुध सप्तम भाव के स्वामी भी होते हैं, लग्न में बैठे हुए हैं, शुभ ग्रह की राशि में बैठे हैं और नीच भंग इनका हो गया है, इसीलिए इनके विवाह में भी किसी प्रकार की देरी नहीं हुई। आप देखिए अभी तो लगभग बाईस वर्ष की ही आयु है, लेकिन इनका विवाह हो चुका है। तो ये इस कारण होता है क्योंकि यहाँ पर लग्न में ही दो शुभ ग्रह बैठे हैं और सप्तम भाव पर किसी अशुभ ग्रह का प्रभाव नहीं आ रहा है, इसीलिए सप्तमेश सप्तम भाव और यहाँ पर जो विवाह के लिए देखा जाए तो गुरु और शुक्र की स्थिति प्रमुख रूप से देखी जानी चाहिए। गुरु भी यहाँ पर देखा जाए तो लग्नेश होकर के द्वितीय भाव में है, यहाँ पर इन ग्रहों से अस्त नहीं हुए हैं, जिसके कारण गुरु भी मजबूत है और अन्य ग्रह अवस्था किसी प्रकार से देरी के योग नहीं बना रही थी, इसलिए इनका विवाह भी हुआ और एक अभी अच्छा जीवन ये जी रही है। तो यानी कहा जाए तो इनके बुध और शुक्र की जो युति है ये जीवन में अच्छा प्रभाव इनको दे रही है और सभी प्रकार के सुखों को देने का काम करेंगी। सप्तम भाव के स्वामी वैसे नीच राशि में हो या बुध बनते हो तो देखने को मिलता है कि कहीं ना कहीं दोनों में तालमेल जो है ठीक ढंग से बैठ नहीं पाता है। विशेषकर शुरुआती जीवन में ये परेशानी अधिक होती है, क्योंकि इनका स्वभाव होगा कि बार बार परिवर्तन करना, चेंजेस करते रहना, या जैसे गुस्सा आया तो दो मिनट गुस्सा करा फिर शांत हो गए, क्योंकि बुध का प्रभाव शनि रुष्टा शनि तुष्टा वाला प्रभाव हो जाता है। तो इसके कारण ये होता है कि कई बार तालमेल बिठाने में परेशानी का सामना करना पड़ता है। लेकिन फिर भी कहा जाएगा तो ये बुध इनको मैनेजमेंट क्षमता का धनी बनाएगा। नीच राशि में होने से ये बात जरूर देखने को मिल सकती है कि अपनी बात को ठीक ढंग से प्रस्तुत न कर पाए, क्योंकि द्वितीय भाव में भी यहाँ पर जितने ग्रह बैठे हैं ये भी इस तरह का काम करवाते देखे जा सकते हैं। यानी कई बार कुछ गलत बोल देना, कुछ गुस्से में बोल देना, बाद में फिर विचार करना कि ये नहीं बोलना था, वो स्थिति ये बुध बनाता देखा जा सकता है। लेकिन ओवरऑल जीवन में सुखों के लिए, धन के लिए और पारिवारिक सुख के लिए, वैवाहिक सुख के लिए ये बुध की स्थिति यहाँ पर बहुत अच्छी है, शुभ परिणामों को देने वाली है। शुक्र की बात करें तो पराक्रम भाव और अष्टम भाव के स्वामी होकर लग्न में है तो ये मेहनत जरूर करवाते हैं, लेकिन एक शुभ ग्रह होने के कारण ये देखने को मिलेगा कि जीवन में ये सभी प्रकार की परेशानियों से बचाने का काम करेंगे और जीवन में सुखों को बढ़ाने का काम करेंगे। तो ये भी इनके लिए बहुत अच्छी बात बन के आती है। यहाँ पर अब इसके बाद बात करें यहाँ कुंडली के द्वितीय भाव की, तो आप देखिए यहाँ पर चार ग्रह बैठे हैं, सूर्य, गुरु, शनि और मंगल।
अब वैसे देखा जाए तो यहाँ पर गुरु लग्नेश और माफ कीजिएगा दशमेश होने से, दशमेश और लग्नेश होने से ये द्वितीय भाव में बैठ करके महाधनी योग भी निर्माण करते हैं। जीवन में धन की कमी नहीं होगी ये भी सुनिश्चित करते हैं और सभी प्रकार की सुख सुविधा इनको प्राप्त होंगी ये भी सुनिश्चित करते हैं। मैं आपको बता चुका हूं, द्वितीय भाव में बैठा गुरु अत्यंत श्रेष्ठ प्रभाव देता है और जीवन में अच्छी मात्रा में, ठीक ठीक मात्रा में व्यक्ति को धन प्रदान करने का काम करता है। लग्नेश होकर के बैठे हैं तो इनका भी अधिक फोकस धन कमाने के लिए, धन अर्जित करने के लिए अवश्य से देखने को मिल जाएगा। इसके बाद यहीं पर अगर आप देखें तो यहाँ के स्वामी जो मंगल बनते हैं वो मंगल भी यहीं पर बैठे हैं अपनी स्वराशि में। मंगल भाग्य भाव के स्वामी हैं और भाग्येश का स्वराशि में बैठना ये भाग्य को भी प्रबल करता है और व्यक्ति को भाग्यवान बनाता है। यहाँ पर सूर्य, गुरु, शनि और मंगल ये चार ग्रह बैठे हुए हैं तो इनका प्रभाव देखा जाए तो ये अच्छा देखने को मिलेगा। यहाँ पर देखिए शनि बारहवें भाव के और लाभ भाव के स्वामी हैं और ये द्वितीय भाव में बैठे हैं, नीच राशि में है लेकिन नीच भंग इनका हो गया है। यहाँ पर सूर्य से कोई भी ग्रह अस्त नहीं है, इसके कारण इनका प्रभाव भी मजबूती पूर्वक देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर अगर देखा जाए तो ये शनि का जो नीच भंग हुआ है ये निश्चित ही खर्चीला स्वभाव बढ़ा देगा, लेकिन जन्म स्थान से इनको दूर रहने पर सफलता भी देगा। साथ में ये अपने दम पर अच्छी स्थिति और अच्छा धन अर्जित भी कर पाएंगे। शनि मंगल साथ हो तो व्यक्ति टेक्निकल माइंडेड बन जाता है और किस प्रकार कार्य को करना है ये प्रवृत्ति उस व्यक्ति में बहुत अच्छी आ जाती है। इसीलिए यहाँ शनि मंगल का साथ में बैठना बहुत अच्छा है। सूर्य शनि साथ में है, हालांकि डिग्री वाइज सबसे दूर यही है, लेकिन फिर भी ये कहा जा सकता है कि सूर्य शनि साथ होने से किए गए कार्य का जो क्रेडिट मिलना चाहिए वो नहीं मिल पाता है और कहीं ना कहीं ये भी देखने को मिलता है कि जीवन में जो मेहनत है वो बढ़ जाती है। शनि की दृष्टि यहाँ पर तीसरे भाव पर आ, माफ कीजिएगा चतुर्थ भाव पर आ रही है, जिसके कारण जीवन में एक से अधिक मात्रा में भूमि, भवन, वाहन का सुख ये प्रदान करेगा। विशेषकर देखने को मिलता है कि चतुर्थ भाव पर शनि का प्रभाव हो और बुध की राशि हो तो ऐसे व्यक्ति को वाहन आदि खरीदने का शौक होता है और वाहन आदि का अच्छा सुख ऐसे व्यक्ति को मिल भी जाता है। शनि मंगल साथ में है तो जमीन आदि से भी अच्छे लाभ के योग यहाँ पर बन जाते हैं। यानी ये शनि का प्रभाव किसी प्रकार से कमजोर नहीं है। लाभ भाव का स्वामी होकर के धन भाव में बैठा है तो ये महाधनी योग का निर्माण कर रहा है, जिसका प्रभाव अत्यंत श्रेष्ठ होगा और सभी प्रकार के सुखों को देने वाला होगा। इसके बाद यहाँ पर गुरु और शनि की युति जो है, गुरु शनि की युति भी व्यक्ति को जीवन में आध्यात्मिक रूप से आगे बढ़ाती है, अच्छे कार्य करने वाला बनाती है। इनका मीन लग्न भी है तो ये बोला जा सकता है कि ये जहां पर रहते हो वहां पर अधिकतर आसपास में ऐसा ही कोई सराउंडिंग हो जहां पर गुरु शनि का प्रभाव देखने को मिल जाए, यानी आसपास कोई मंदिर हो, आसपास धार्मिक लोग रहते हो, कोई मंदिर के पुजारी आदि रहते हो, इस तरह का प्रभाव इनको देखने को अवश्य मिल जाएगा। क्योंकि गुरु शनि द्वितीय भाव में है, इनकी युति इस तरह का प्रभाव अवश्य से उत्पन्न करती है।
और गुरु शनि सही मार्ग से काम करना, सही कार्य करना ये भी सीख देती है। यहाँ सूर्य गुरु की युति सर्वश्रेष्ठ है। भले ही सूर्य छठे भाव के स्वामी है, लेकिन छठे भाव के स्वामी होकर के ये दशम भाव के स्वामी से जुड़ गए हैं, जिसका प्रभाव ये होता है कि ये जो भी एग्जाम आदि दे, कॉम्पिटेटिव एग्जाम आदि की तैयारी करे तो उसमें आसानी से सफलता मिल जाती है। सूर्य आत्मविश्वास देता है, उच्च राशि में होने से जीवन में सफलता के लिए अच्छा रहता है। सूर्य गुरु की युति ये अत्यंत श्रेष्ठ होती है, शिक्षक योग ये बनाती है। इसका प्रभाव ये होता है कि इनके स्वभाव में अन्य को कुछ सिखाना, अन्य को ज्ञान देना, अन्य को पढ़ाना, इस तरह का गुण अधिक देखने को मिलता है। इसीलिए यहाँ पर सूर्य गुरु का साथ में होना ये इनको विभिन्न परेशानियों से भी बचाएगा और सभी प्रकार के सुखों को देने का काम भी करेगा। यहाँ पर सूर्य मंगल पराक्रमी बनाता है, थोड़ा गुस्से भी बनाता है, लेकिन सभी ग्रहों की युति का प्रभाव अगर देखें तो ओवरऑल इनके लिए शुभ निकल के आता है, क्योंकि द्वितीय भाव में ही बैठे ग्रह केवल वाणी में थोड़ी कड़वाहट ला सकते हैं, किसी को गुस्से में कुछ बोल देना उसके कारण परेशानी बढ़ सकती है, लेकिन इसके अतिरिक्त अन्य कोई भी प्रभाव देखेंगे तो इन ग्रहों का अशुभ नहीं आएगा। हाँ, गुरु कई बार शनि के साथ हो तो ये बात जरूर बन जाती है कि फिर जो महिलाओं को मासिक धर्म की पीड़ाएं होती है वो कई बार बढ़ जाती है, और यहाँ चंद्रमा भी पीड़ित है, जिसके कारण ये बोला जा सकता है कि जो मासिक धर्म रहे वो अनिश्चित रहे और कहीं ना कहीं उससे जुड़ी प्रॉब्लम, पेट से जुड़ी कोई परेशानी आ जाए या पेट से जुड़ी परेशानी रहे, ये बात थोड़ी देखने को मिल जाती है। गुरु शनि मंगल का प्रभाव कई बार पेट में पथरी आदि से जुड़े रोग देने का काम भी करता है, तो इसलिए स्वास्थ्य का ध्यान इन ग्रहों से रखना चाहिए। विशेषकर पेट जन्य परेशानी और अंदरूनी रोगों यहाँ पर होने की स्थिति ये बना देते हैं, उनका बचाव किया जाए तो बाकी स्थिति इन ग्रहों से अच्छी बनती है। यहाँ पर फिर बात करें पंचम भाव के राहु की, तो देखिए पंचम भाव में राहु बैठे हैं, इस पर किसी शुभ ग्रह का प्रभाव नहीं आता और मंगल की दृष्टि इस राहु पर आ रही है। ये स्थिति कहीं ना कहीं राहु को और बल प्रदान करेंगी। राहु पंचम भाव में हो तो जिद्दी और चिड़चिड़ा स्वभाव बनाने का काम करता है, शिक्षा में बाधा उत्पन्न करता है। यहाँ पर देखिए, यहाँ चंद्रमा जो वृश्चिक राशि में है, ये पंचम भाव का स्वामी है और यहाँ नवम भाव में बैठा है, शिक्षा आदि में लगाने का काम करता है, लेकिन एक परेशानी की बात इसमें बन जाती है कि ये राहु किसी न किसी कारण से शिक्षा को बाधित करता है, रोकता है। अब देखिए इन्होंने जैसे डिग्री हासिल करी, लेकिन क्या हुआ कि विवाह के चलते वो जो पढ़ाई इनकी चल रही थी वो किसी कारणवश रुक गई। अब देखिए ऐसी ही स्थिति अब वो किसी ग्रह के कारण बने या परिस्थिति के कारण बने, लेकिन ये राहु का काम पंचम भाव में और पंचमेश का कमजोर होना, ये दोनों स्थिति कहीं ना कहीं शिक्षा में, संतान में और विशेषकर व्यक्ति को जहां अपना बुद्धि विवेक लगाना चाहिए उसमें थोड़ी कमी ले आता है।
यानी कहने का मतलब यह है कि ये राहु जो यहाँ पर बैठा है, ये परिस्थिति के अनुसार जिस तरह कार्य करना चाहिए उसमें थोड़ी कमी लेकर के आएगा। और परिणाम स्वरूप क्या होगा कि जैसे इन्होंने कोई कार्य कल कर दिया तो शुक्र और बुध ये प्रवृत्ति देंगे कि अपनी बात मानना नहीं, जो बोल दिया वही सही है और अन्य को मानना पड़ेगा। वो प्रवृत्ति और जिद्दीपन ये देता है। राहु की दृष्टि चंद्रमा पर भी है तो उससे भी जिद्दीपन बढ़ जाता है। अब ऐसे में कई बार छोटी मोटी बातों पर भी बड़ा विवाद हो जाता है। यहाँ पर देखिए सप्तम भाव के स्वामी बुध है। बुध वैसे तो बातचीत के रूप में ही बड़े विवाद को जन्म देता है, क्योंकि ये वैवाहिक जीवन को खराब नहीं करता, लेकिन प्रायः देखने को मिला कि बुध का प्रभाव जब भी सप्तम भाव से आता है तो ये कहा सुनी या फिर वाद विवाद में झगड़े करवाता है और ये राहु भी उसको बढ़ाने का काम करेगा। इसीलिए घर परिवार के अन्य सदस्यों से भी यहाँ पर बातचीत के रूप में कुछ विवाद संभव है, लेकिन शुक्र अच्छी अवस्था में है, इसलिए कम से कम घर परिवार वालों का सहयोग अच्छा मिल जाएगा और पति का अच्छा सहयोग मिल जाएगा, जिसके कारण दाम्पत्य जीवन खराब नहीं होगा। लेकिन ये राहु पंचम भाव में बैठ करके मोबाइल आदि अधिक चलाना और व्यर्थ के कार्यों में अधिक ध्यान देना, इन सब चीजों को बढ़ाता है। इसीलिए यहाँ पर कोशिश करना चाहिए कि मन को स्थिर किया जाए, जिससे राहु का प्रभाव अच्छा हो और साथ में राहु का प्रभाव अच्छा होगा तो आगे संतान सुख के लिए अच्छा रहेगा। क्योंकि आप अगर देखें तो पंचम भाव पर किसी शुभ ग्रह का प्रभाव नहीं है। चंद्रमा यहाँ पर पक्ष बल से मजबूत जरूर है, लेकिन अगर आप देखें तो ये राहु यहाँ पर पंचम भाव में है, मंगल की दृष्टि इस पर आ रही है और चंद्रमा भी नीच राशि में है। ये स्थिति संतान के लिए प्रतिबंधक योग या बाधक योग उत्पन्न करती है। ऐसी स्थिति में गुरु को बलवान करना चाहिए, गुरु का रत्न आदि धारण करना चाहिए, जिससे अच्छा प्रभाव मिल सके। बाकी ये राहु का प्रभाव थोड़ा कमजोर रहेगा और ये राहु को मजबूत करना है तो चंद्रमा को ठीक करना पड़ेगा, क्योंकि राहु स्वयं जिस ग्रह के साथ में बैठता है और जिनकी राशि में बैठता है उसके अनुसार प्रभाव देता है। तो देखिए यहाँ पर चंद्रमा की राशि में बैठा है लेकिन चंद्रमा पीड़ित है, तो राहु का प्रभाव कमजोर हो जाएगा, राहु पीड़ा देने वाला बन जाएगा। इसीलिए आवश्यकता इस बात की है कि चंद्रमा को मजबूत किया जाए। इसीलिए इसके जो उपाय मैं बताऊंगा वो करना चाहिए, जिससे राहु का प्रभाव अच्छा हो। क्योंकि सरकारी नौकरी प्राप्त करना हो तो आपका फोकस एक जगह पर होना चाहिए। यहाँ पर सूर्य, गुरु, शनि, मंगल ये फोकस तो बढ़ा रहे हैं, लेकिन चंद्रमा जो मेहनत होनी चाहिए उसमें भी गिरावट ला रहा है। पराक्रम भाव का स्वामी लग्न में जरूर है, ये मेहनत करवाता है, लेकिन वो शुक्र है और शुक्र उच्च राशि में बैठा है तो ये आराम पसंद जीवन देने का काम करता है। और चंद्रमा की दृष्टि भी पराक्रम भाव पर आ रही है, जो कहीं ना कहीं आलस्य को बढ़ाता है। इसीलिए यहाँ पर चाहिए कि आलस्य को छोड़ करके अगर कोशिश की जाए तो यहाँ पर सरकारी नौकरी के योग अच्छे हैं। आगे अभी तो इनको केतु की महादशा चल रही है, लेकिन 2025 के बाद शुक्र की महादशा आएगी जो कहीं ना कहीं अच्छा प्रभाव देंगी। वैसे यहाँ सरकारी नौकरी की बात करें तो देरी से लगने के योग बनते हैं, क्योंकि यहाँ पर भाग्योदय का वर्ष इनका अट्ठाईसवां वर्ष आता है और अन्य ग्रह के प्रभाव से यहाँ जो स्थिति बन रही है ये देरी के प्रभाव को उत्पन्न कर रही है। इसीलिए 28 वर्ष की आयु जब इनकी पूरी हो जाएगी उसके बाद इनका भाग्योदय होगा और उसी के बाद इनको जीवन में अच्छी सफलता मिल पाएंगी। यहाँ पर ये राहु का प्रभाव ठीक करेंगे तो ज़्यादा अच्छी स्थिति रहेगी और एक जगह फोकस होकर के कार्य करेंगे तो ही ज़्यादा अच्छा रहेगा। साथ में ये चंद्रमा का प्रभाव मैं आपको बता चुका हूं, नवम भाव में बैठे चंद्रमा थोड़ा भाग्य में उतार चढ़ाव लाते हैं, लेकिन यहाँ मंगल अच्छी अवस्था में है, गुरु शनि ये सब अच्छी अवस्था में है, इसलिए भाग्य के लिए अच्छा है। नवम माफ कीजिएगा, लाभ भाव में बैठा केतु भी बहुत अच्छा प्रभाव देता है, व्यक्ति को भाग्यशाली बनाता है, लेकिन इसका एक अशुभ प्रभाव यही होता है कि ये गुप्त रोग देने का काम करता है। लेकिन ऐसा व्यक्ति महाभाग्यशाली होता है और जिस घर परिवार में रहता है, जिस घर परिवार में जाता है, वहां पर भी अपने कह सकते हैं कि उसके कदम विशेष शुभ रहते हैं, वहां पर भी इसके भाग्य से सभी प्रकार के सुख सुविधा की स्थिति अच्छी हो जाती है। तो इसीलिए यहाँ पर एक केतु का बैठना बहुत अच्छा है। बस खान पान का ध्यान रखें जिससे पेट संबंधी या फिर गुप्त रोग आदि ना हो पाए, इसका ध्यान रखेंगे तो अच्छा रहेगा। बाकी यहाँ पर केवल और केवल इस कुंडली में आवश्यकता है चंद्रमा को ठीक करने की और गुरु को बलवान करने की। ये दो स्थिति जीवन में धन के लिए अच्छी रहेंगी, जो कार्य करेंगे उसमें फोकस बढ़ने से सभी प्रकार की सफलता इनको मिल पाएंगी। साथ ही इन्होंने एक प्रश्न पूछा था कि इनको इनकी दादी की ओर से कुछ धन संपदा मिलने वाली है, वो कब मिलेंगी? तो देखिए, शुक्र जब ऑपरेट करेंगे, अष्टम भाव बताता है कि जो पैतृक संपत्ति है वो आपको कब मिल जाएंगी या फिर आपके घर परिवार वालों से संपत्ति आपको कब मिलेंगी। तो शुक्र का समय 2025 से ऑपरेट करने लगेगा, उसी समय अवधि से अच्छे योग बनना चालू हो जाएंगे। वैसे इनके चतुर्थ भाव पर शनि की दृष्टि है जो एक से अधिक समय पर जमीन आदि के योग बनाती है। ऐसे में अगले वर्ष जून के बाद भी इनके जमीन आदि खरीदने के योग अच्छे बन रहे हैं। इसलिए अगर अगले वर्ष कोई स्वयं से जमीन आदि या कोई चीज खरीदना चाहते हैं तो उसके लिए योग अच्छे बन जाएंगे, अच्छी सफलता यहाँ पर मिल जाएगी। बाकी ओवरऑल इस कुंडली में देखें तो ग्रह अवस्था अच्छी है, क्योंकि देखिए भले ही कुंडली में अधिक ग्रह एक साथ बैठे हैं या फिर ज़्यादा अलग-अलग नहीं बैठे हैं, लेकिन इसमें कहा जा सकता है कि जितने भी ग्रह जिस अवस्था में हैं ये अशुभ योग नहीं बना रहे हैं। यहाँ पर किसी भी ग्रह के कारण कोई ऐसी विशेष चिंता के योग नहीं बन रहे हैं। बस ये चंद्रमा को मजबूत करेंगे तो जो कुंडली में बल है वो बढ़ भी जाएगा और जिस कार्य में कोशिश करेंगे वो सफलता भी मिल जाएंगी। साथ ही ये जितने भी ग्रह है ये धन से जुड़े हुए हैं, तो व्यक्ति की चाहत अधिक धन कमाने की भी होती है और धन बचाने की भी होती है। तो वैसे शुक्र बैठे हैं तो खर्चीला स्वभाव बनाएंगे, यानी धन आगमन से ज्यादा धन खर्च भी करेंगे, लेकिन इन ग्रहों का प्रभाव जीवन में धन की कमी नहीं होने देंगे। यहाँ पर देखिए जो अष्टक वर्ग को अगर आप देखें ध्यानपूर्वक तो इनके लाभ भाव में चुम्मालीस अंक मिलते हैं, चुम्मालीस बिंदु मिलते हैं। तो चुम्मालीस बिंदु यहाँ पर मिलना मतलब इनके नाम से किया गया कोई भी कार्य विशेष सफलताओं को देकर के जाएगा। साथ ही ये स्थिति भी यहाँ पर बनेगी कि ये भी अपने जीवन में जो कार्य करे उसमें इनको सफलता जल्दी मिल जाए, क्योंकि बुध शुक्र का प्रभाव है, बुध व्यापार के कारक भी होते हैं और अच्छी अवस्था में लग्न में बैठे हैं, तो स्वयं से कोई कार्य प्रारंभ करना, इनके नाम से कोई कार्य प्रारंभ करना बड़ी सफलताओं को दे करके जा सकता है। बाकी यहाँ पर धन आदि की स्थिति अच्छी है, जीवन में सफलता के योग अच्छे हैं और ये जितने भी ग्रह एक साथ बैठे हुए हैं ये भी अपना अच्छा प्रभाव दे रहे हैं, इसीलिए यहाँ पर आगे के जीवन में भी धन की कमी नहीं होगी। शुक्र की महादशा जो 2025 से लगेंगी ये अगले 20 साल चलेंगी, यानी 2045 तक चलेंगी, इसीलिए यहाँ पर अच्छा प्रभाव नजर आता है। केवल और केवल इस चंद्रमा को ठीक किया जाएगा तो और अच्छा प्रभाव जीवन में देखने को मिलेगा। और इस चंद्रमा को ठीक करने के लिए सबसे अच्छा और जरूरी उपाय ये रहेगा कि यहाँ पर शिवजी की अधिक से अधिक पूजा की जाए, पूर्णिमा का व्रत किया जाए, सफेद वस्तुओं का दान किया जाए, गणेश जी की पूजा भी नित्य करते रहे जिससे बुध और राहु का प्रभाव अच्छा हो सके। और साथ में एक पुखराज अपने सीधे हाथ की तर्जनी उंगली में धारण करे, सोने की या फिर पंचधातु की, पंचधातु में बनवा करके उसे धारण करे, जिससे अच्छा प्रभाव इस गुरु का भी मिल सके। बाकी यहाँ पर देखा जाए तो चंद्रमा के जो अन्य उपाय मैं आपको वीडियो के द्वारा बताते रहता हूँ, उन्हें करते रहे। जितना अधिक शिव जी की पूजा से जुड़े रहेंगे, जितना अधिक अच्छे कर्मों से जुड़े रहेंगे, दान आदि से जुड़े रहेंगे, उतना अधिक इस चंद्रमा का प्रभाव अच्छा मिलेगा और इसी के बल पर जीवन में सफलता अच्छी मिल जाएंगी। तो क्योंकि ये जो यहाँ पर चंद्रमा है ये थोड़े से कमजोर हो रहे हैं केमद्रुम दोष से भी और किसी शुभ ग्रह की दृष्टि न आने से भी ये थोड़े पीड़ित हो रहे हैं। वैसे राहु की दृष्टि आ रही है तो राहु की दृष्टि क्या करती है कि ये देखने को मिला कि माता के सहयोग को बढ़ा देती है, तो ये अच्छी बात है। लेकिन फिर भी यहाँ पर चाहिए कि इनको भाग्य का साथ अच्छा मिले, शिक्षा आदि अच्छी रहे और ये फोकस होकर के कार्य अच्छी तरह कर पाए। तो इसीलिए इस चंद्रमा के उपाय करें तो उससे अच्छा प्रभाव मिल जाएगा और जीवन में अन्य सब स्थिति भी अच्छी हो जाएंगी। तो इस प्रकार प्रिय दर्शकों, इनकी कुंडली के जो विभिन्न ग्रह योग थे उसका कैसा प्रभाव इनको जीवन में मिलेगा, किस प्रकार का मिल रहा है, आज मैंने आपको उसकी जानकारी दी है। अगर आप भी जन्म कुंडली अध्ययन करवाना चाहे तो दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप पर संपर्क कर सकते हैं। निःशुल्क अध्ययन के लिए अपनी जन्म की डिटेल्स कमेंट में लिख सकते हैं। वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, अन्य लोगों तक शेयर करें और ऐसी ही वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।